ट्रेन पुलिसमेन रेस्क्यू सेलफी मैन पूरी नाम के गाव में एक धन्वान आदमी रहता था उसका चावला नाम का एक बेटा था चावला को पैसे होने का अंकार बहुत हुआ करता था उसे बाई कार बदलने की आदत भी थी नई कार खरीतते ही वो पुरानी कार को गाव के पास वाले पहाड से नीचे ढखेल देता था वैसे ही बाई को ले जाकर रेल की पट्री पर रखता था ट्रेन आकर मारते ही बाई क टुकडे टुकडे हो जाती थी घर पर पिता रे ये क्या कर रहे हो इस्तमाल किये हुए चीजों को सेकंड हैंड में बेचना या किसी को दे देना ये सब कर सकते हो न ऐसे क्यों नाश कर रहे हो यूं कहा चावला ओ डैड मैंने इस्तमाल की हुई चीज़े कोई और इस्तमाल करे तो मुझे अच्छा नहीं लगता कितनी बार कहूं आपको पहले मुझे पैसे दो जाकर मुझे नया फोन खरीदना है पिता रे परसु ही तो फोन खरीदा ना उसे क्या हुआ अब नया फोन क्यों चाहिए चावला बाह ये क्या है डैडी पूछी हुई बात ही और कितनी बार पूछोगे अब जो बताया वो याद कर लो ना पहले पैसे दो कहकर पिता की हाथ से पैसे छीट कर चले गया इससे पिता ने सर पकड़ लिया वो मोबाइल शॉप के पास आती ही दुकान वाला उसे एक हतोडा दिया चावला उससे अपना पुराना फोन तोड़ कर वापर से हतोडा उसे दे दिया शॉप वाला क्या भाई इतना अच्छा फोन है किसी को बेचोगे तो अच्छे पैसे मिलते न वैसे मेरी बात आप क्यों मानोगे भाई मेरा काम बस हतोडा देना नया फोन दिखाना वोही तो है येलो भाई लेटेश्ट फोन इसमें सिल्फी निकाले तो बहुत अच्छा आता है सुना सिल्फी केमरा को 100 मेगा पिक्सल दिये भाई दाम पच्छास हजार है कहकर फोन दिखाया चावला शाबाश रे ये मुझे बहुत पसंद आया आने वाले हफते में एक और अच्छा फोन मंगाओ कहकर पैसे देकर निकल गया इस तरह वो मंदिर के पास पहुंचा वहां विखारी से सेल्फी लिया फिर उसे उस फोन के सोशल मीडिया पर देश की सबसे बड़ी पनौती है ये विखारी इन्हें तुरंत देश से निकाल कर भेजना होगा कहते हुए पोस्ट किया फिर एक दोसा बंडी के पास आया वहां पर भी एक सेल्फी निकाल कर उसे भी देश के लिए शर्मिंदगी की एक और बात ये चीप टिफिन बंडी इस पर ये कमीने लोग खाटे कैसे है वो भी नहीं समझाता मैं तो 5 स्टार होटल के अलावा और कहीं नहीं खाता ए बगवान मेरे देश को बचाओ कहकर पोस्ट किया फिर उस तरीके से बस स्टैन रेलवे स्टेशन में सेल्फी निकाल कर मन में आये वैसे अपमान करते हुए पोस्टिंग करने लगा एक दिन वो सर पर हेटफोन लगा कर गाने सुनते हुए एक रेल ट्राक के पास आया उसके उपर खड़े होकर सेल्फी लेते हुए आहा क्या क्वाल्टी है वाह आज कोई तो नीच कमेंट दालना होगा हम क्या दालूं हाँ ये हेटफोन का दाम कितना है और कैसे ये गरीब कहीं के नहीं करीच सकते ऐसे बताऊंगा सोचकर फिर से सेल्फी ले रहा था इतने में दूर से उसके पीछे एक ट्रेन आ रही थी वो उस पर गवान नहीं किया और सेल्फी निकाले जा रहा था वो एक SI कौंस्टेबल ने देखा ए भाई ट्रेन आ रही है हटो हटो यूँ जोर से चिलाते हुए दोनों भागते हुए आ रहे थे लेकिन वो उनकी बात सुन नहीं पाया तब SI रुक कर एक पत्तर लेकर उसकी और फिंका वो से लगा तो चावला गिर गया और ट्रेन से इस तरह बच निकला SI जी बहुत थैंक्यो जी आपने मेरी जान बचाई अब मैं निकलता हूँ यूँ कहा SI रुको रे कहा जाओगे चलो स्टेशन जो दंड तुझे मिलना चाहिए वो तो मिलेगा ही ना SI रे तुम्हारे ये बेकार पोश्ट मैं कई दिनों से देख रहा हूँ ऐसे है तो मन में आए वैसे पोश्ट करोगे कहकर उसे एक मारा फिर इस तरह उसे जेल में डाल दिया गया